हेलो एवरीवन, नमस्ते सभी को। तो दोस्तों, आज मैं बना रही हूँ ठंडे चावल की ऐसी recipe. यकीन मानिए सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, खासकर बच्चों को। तो चलो शुरू करते हैं recipe बनाना। तो यहाँ पे मैंने मिक्सी का जार ले लिया, चावल को मिक्सी जार में डाल दूँगी और पीस लूँगी। मेरे पास दोपहर में बच गए थे चावल, एक कटोरी का जितना चावल है। थोड़ा सा पानी डाल देंगे, तो ज़्यादा पानी नहीं डालना है, बस दो से तीन चम्मच का जितना पानी डाल देंगे और ढक्कन लगा के स्मूथ सा इसका एक पेस्ट बना के पीस के तैयार कर लेंगे। तो लीजिए मैंने पीस लिया और गाढ़ा सा रखा है, ज़्यादा इसको लूज़ नहीं रखना। अब एक मिक्सर बाउल में निकाल लेंगे पूरा पेस्ट को। तो आज मैं दोस्तों कुरकुरा बना रही हूँ और कुरकुरे बच्चों को बेहद पसंद आते हैं, बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं कुरकुरा खाना। दो चम्मच चने का बेसन डाल देंगे वेंडिंग के लिए और थोड़ा सा नमक डाल देते हैं। तो नमक यहाँ पे थोड़ा सा कम डालेंगे, बाद में यूज करेंगे मसाला में। एक चम्मच रेड मिर्ची पाउडर डाल देंगे और अब डालेंगे यहाँ पे एक पैकेट मैगी मसाला कट करके वो उसको डाल देंगे। ये मैगी मसाला है ना, बिल्कुल बाहर का जैसा टेस्ट आएगा। आपके पास मैगी मसाला नहीं है तो पाँच रुपये का पैकेट आएगा, आप मंगा लीजिएगा दुकान से। इससे कुरकुरे में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। यहाँ पे मैं टमाटर का जूस डालूंगी, तो मैंने एकदम रेड वाला टमाटर का इस्तेमाल कर रही हूँ, कट करके और एक छन्नी में छान के इसका जूस को डाल दूँगी। छन्नी में छानने से जो भी इसमें व्यूज़ है ना, वो बीज ये छन्नी में रुक जाएंगे और पूरा जूस हमारे मिक्सर के अंदर चले जाएगा। तो आपने देखा होगा जब भी हम कुरकुरे के पैकेट लेके आते हैं ना, तो उसमें खट्टा चटपटा सा टेस्ट आता है, बस वही टेस्ट आपको यहाँ पे कुरकुरे में मिलेगा। तो मैंने पूरा जूस को निकाल दिया, मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह। यहाँ पे पानी नहीं यूज करना है, बस इस तरह मिक्स कर लेंगे इसको। तो बढ़िया से मैंने यहाँ पे मिक्स कर लिया। अब बना लेते हैं इसके कुरकुरे। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैंने एक कटोरी में तेल लिया है, हाथों को चिकना कर लेंगे तेल लगा के, और अब इसके कुरकुरे बना के तैयार कर लेते हैं। तो कुरकुरे के साइज आपके हिसाब से छोटा बड़ा यहाँ पे रख सकते हो। ये देखिए हाथों में लेके इस तरह मसल के दोनों हाथों पे लेके और आप कुरकुरे का शेप दे के तैयार कर सकते हो। ये देखिए दूसरा कुरकुरा भी इस तरह बना लेते हैं। फिर से मैंने तेल लगाया हाथों में, थोड़ा सा चिकना कर लिया। फिर से आप तेल नहीं लगाना चाहे तो आप क्या करें, थोड़ा सा मैदा या फिर कॉर्नफ्लावर पाउडर वो भी ले सकते हो। हाथों में थोड़ा सा डस्टिंग करके हाथों को थोड़ा सा लगा के और तब भी ये कुरकुरे बना के तैयार कर सकते हो।
तो मैंने सभी कुरकुरे इसी तरह तैयार कर लिए। ये देखिए, लग रहे हैं ना बिल्कुल टेढ़े मेढ़े। तो इसी तरह तैयार कर लिए। यहाँ पे मैंने तेल पहले से गर्म करने के लिए रख दिया, अच्छी तरह गर्म हो गया। एक एक कुरकुरा यहाँ पे डाल देंगे तेल के अंदर। तो थोड़ा सा गैप से डालना है, एक साथ यहाँ पे पास पास में नहीं डालेंगे, नहीं तो चिपक जाएंगे एक दूसरे को। थोड़ा सा गैप से डालेंगे और जितने भी कढ़ाई में आएंगे उतना डाल देंगे। उलट पुलटते हुए इसको डीप फ्राई कर लेंगे। तो तेल को यहाँ पे ध्यान रहे अच्छी तरह गर्म होना चाहिए। ये देखिए हमारे कुरकुरे एकदम क्रिस्पी से बन के तैयार हो गए। अब निकाल लेते हैं प्लेट में। दूसरा बैच भी इसी तरह बना लेंगे। तो दूसरा बैच भी थोड़ा सा तेल को फिर से गर्म होने दें और फिर डाल लें। तो एक एक फिर से डाल देंगे, जैसे हमने पहला बैच को तैयार किया था उसी तरह थोड़ा गैप से डालेंगे और सभी कुरकुरों को इसी प्रकार डीप फ्राई करके तैयार कर लेंगे उलट पलटते हुए। ये देखिए, तो मैंने यहाँ पे इसको फ्राई कर लिया। दूसरा बैच को भी निकाल लेते हैं। तो दोस्तों हम क्या करते हैं, बच्चे पाँच रुपये दस रुपये का जब बाहर से दुकान से पैकेट लेके आते हैं तो उसमें एक मुट्ठी कुरकुरे भी नहीं निकलते। एक कटोरी चावल से ढेर सारे कुरकुरे बना के घर में तैयार कर सकते हो और बच्चों को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। ये देखिए मैंने सभी कुरकुरे इस तरह बना के तैयार कर लिए। अब इसमें मसाले ऐड करेंगे, मसाले बनाएंगे इसके लिए। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी ले ली, इसमें डाल देंगे एक चम्मच रेड मिर्ची पाउडर। तो मसाला के बिना कुरकुरे अभी अधूरे हैं। यहाँ पर डालूंगी मैं अमचूर पाउडर, थोड़ा सा अमचूर पाउडर डाल दिया, काले मिर्च पाउडर डाल दूंगी और यहाँ पर डालूंगी थोड़ा सा सेंधा नमक। आप काला नमक ले सकते हो, सेंधा नमक वो ले सकते हो। मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह मिक्स करके और कुरकुरे के ऊपर अच्छी तरह इसको डाल देंगे फैला के। ये देखिए मैंने मिक्स कर लिया। तो इस तरह आप मसाला बना के जब कुरकुरे के ऊपर इस तरह डस्टिंग करोगे ना, बहुत ही यमी, बहुत ही टेस्टी लगेंगे कुरकुरे। तो मैंने मसाला अच्छी तरह चारों तरफ यहाँ पर डाल दिए सभी कुरकुरे के ऊपर। अब इसको चारों तरफ से हम थोड़ा सा उठा के इसको मिक्स कर लेंगे ताकि सभी कुरकुरों में एक वेल मसाला चिपक जाए। तो मैंने मिक्स कर लिया। अब एक प्लेट में इसको सर्व कर लेते हैं। देखा ना दोस्तों, मैंने ढेर सारे एक कटोरी चावल में ढेर सारे कुरकुरे बना के तैयार कर लिए। ये देखिए, अब आपको तोड़ के भी दिखा दे, ये कुरकुरे बिल्कुल जैसे दुकान से लेके आते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही इसमें क्रिस्पी है, वैसे ही बना है और टेस्ट उससे ज़्यादा होगा, कम नहीं होगा। तो आप भी ज़रूर बनाइए दोस्तों बचे हुए चावल से कुरकुरे की रेसीपी। बाय।